हेलो फ्रेंड्स, गैलेक्सी टैब का हम कर रहे हैं गिव अवे। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कमेंट सेक्शन में बताना है हमने हमारे चैनल का लोगो एग्जैक्ट टाइम फ्रेम पर कहाँ यूज़ किया है और इस टैबलेट से हमने कौन सा गेम प्ले खेला है। ये दोनों क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है आपके ईमेल आईडी के साथ। Hello friends, Tech Bindass channel में आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ Samsung Galaxy Tab A9 plus 5G का unboxing, इसका डिटेल review और मैं बताऊंगा आप लोगों को इससे परचेस करना चाहिए या नहीं। और 11,000 टू 12,000 रुपीज़ में आपको four G B sixty four G B variant, four G B RAM, sixty four G B variant आपको मिल जाएगा। और ये प्राइस में काफ़ी बढ़िया टैबलेट होता है क्योंकि ये 11 इंच के साथ आता है। और ओवरऑल जो पैकेजिंग देखें काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सिंपल सा पैकेजिंग है। इसके अंदर आपको चार्जर नहीं मिलता, आपको सिर्फ टैबलेट मिलेगा और आपको चार्जिंग केबल मिलेगा। सो, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम बॉक्स ओपन करके देखते हैं ये टैबलेट कैसा है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है और डिटेल में आपको review देते हैं। सो फ्रेंड्स, ये रहा Samsung Galaxy Tab A9 plus 5G का बॉक्स और पीछे की तरफ आप देखें तो यहाँ पर और कुछ डिटेल्स दिए गए हैं। यहाँ पर इसका जो एमआरपी है वो थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ है, लेकिन ऑफर्स में यह काफ़ी सस्ते में आप लोगों को मिल जाता है। हमारे पास जो वेरिएंट है वो eight G B RAM and one twenty eight G B variant storage variant है। तो ये रहा टैबलेट। टैबलेट एक प्लास्टिक के रैप में आता है, वो हमने निकाल दिया है। इसके अंदर हमने एक अलग से स्क्रीन गार्ड भी लगा दिया है ताकि जो इसका स्क्रीन है वो प्रोटेक्टेड रहे। ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी बड़ा टैबलेट है। और बॉक्स के अंदर हम देखते हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ पर एक हमें यूज़र मैनुअल मिलता है और type C to type C का एक चार्जिंग केबल मिलता है। ओवरऑल क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और एक सिम इजेक्टर टूल और आप जो मेमोरी कार्ड भी लगाना है उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम साइड में रखते हैं और हम अब टैबलेट का आपको ओवरव्यू देते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं टैबलेट यहाँ पर आपको आगे की तरफ एक कैमरा मिलता है और पीछे भी आपको एक कैमरा मिलता है जिसकी क्वालिटी ओवरऑल ओके ओके है, आप लोग बहुत बढ़िया नहीं बोल सकते। और, और नीचे की तरफ आपको जो पॉइंट है यहाँ से आप सैमसंग की जितने एक्सेसरीज आती हैं उसे आप सेटअप कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, कीबोर्ड सैमसंग और बाकी सारी चीज़ें। यहाँ पर आपको सिम ट्रे और मेमोरी कार्ड का ट्रे का पॉइंट है। नीचे की तरफ आपको स्पीकर ग्रिल मिलता है और टाइप, टाइप सी का पोर्ट मिलता है और एक माइक्रोफोन का पोर्ट जो ओपनिंग है। और यहाँ पर आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक का आपको पॉइंट मिलता है। साइड में आपको वॉल्यूम के बटन है और एक ऑन ऑफ और पावर लॉक का बटन है। यहाँ पर एक और माइक्रोफोन के लिए आपको आउटपुट जो एक पॉइंट है वो मिलता है। यहाँ पर स्पीकर ग्रिल है। सो ओवरऑल देखा जाए तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। ये जो पार्ट है ये प्लास्टिक का है, ये नेटवर्क रिसेप्टर के लिए यूज़ करने वाले हैं ये लोग, इसीलिए इसे प्लास्टिक का बनाया गया है जो 5G का जो नेटवर्क है उसके लिए। और ये पार्ट है ये कंप्लीट मेटल है। ओवरऑल जो बॉडी है ये टैबलेट की, ये कम्प्लीटली मेटल बॉडी है और काफ़ी प्रीमियम इन हैंड फीलिंग है। ओवरऑल देखा जाए तो ये काफ़ी प्रीमियम है, आप लोग देख सकते हैं। और जो इसका साइज़ का अंदाज़ा आपको लगाना है, आप लोग देख सकते हैं ये 11 इंच का टैबलेट है। तो अब हम इसे ऑन करके दिखाते हैं आपको। इसे हमने ऑलरेडी बूट कर दिया है, हम इसे यूज़ कर रहे हैं ताकि हम आपको डिटेल रिव्यू दे सकें, बिकॉज़ इसे लॉन्च होकर तो काफ़ी टाइम हो गया है। इसका डिटेल रिव्यू ताकि ये आपको यू लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए ये हम आपको बता सकें। तो इसे हम ऑन कर दे रहे हैं। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं जो इसका डिस्प्ले है वो टीएफटी डिस्प्ले है, बट उसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले है वो उतना बढ़िया क्वालिटी का नहीं है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि इसे मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और मैं बता सकता हूँ आप लोगों को। और यहाँ पर आपको जो स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है, ये देखिए काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है। इसके अंदर आपको स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर मिलता है और जो यूआई है वो सैमसंग ने काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ किया हुआ है, इसीलिए आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। मल्टी स्क्रीन यूज़ करना है, मल्टीपल ऐप्स यूज़ करना है तो भी आप इजीली इसे यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और इसके अंदर हमने मल्टीपल ऐप्स, मल्टीपल गेम्स भी खेल कर देखे हैं, उसका भी मैं आपको आगे रिव्यू दूंगा और इसका एग्जांपल्स दिखाऊंगा। तो सो फ्रेंड्स अपडेट देखें तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड वर्जन 14 का अपडेट मिलता है, वन you आई 6.1 का आपको यहाँ पर अपडेट मिलता है। और जो सिक्योरिटी पैच है वो फर्स्ट जुलाई 2024 का है। ओवरऑल देखें तो ये काफ़ी लेटेस्ट एंड्रॉयड के साथ आता है और लेटेस्ट आपको अपडेट्स के साथ आता है। और इसका स्मूथ काफ़ी बढ़िया है, आपको ओवरऑल डिस्प्ले में कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो फ्रेंड्स इसके अंदर आप मल्टीपल ऐप्स भी यूज़ कर सकते हैं काफ़ी ईजिली। फॉर एग्जांपल हमने प्ले स्टोर ओपन किया, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये प्ले स्टोर। और अगर मुझे दूसरे ऐप्स यूज़ करना है अगर एक साइड टैब में, तो सिंपली आप नीचे से यहाँ पर देखिए ये इसे पकड़ा और हमने यहाँ पर ड्रॉप कर दिया, ये देखिए। तो दो टैब आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल दो एप्लीकेशन आप एकदम इजीली यूज़ कर सकते हैं। इवन आप मल्टीपल एप्लीकेशन भी यूज़ कर सकते हैं एट अ टाइम। बट यहाँ पर जो मोस्ट टैबलेट का यूज़ होता है कि आप एक साइड यूट्यूब चला रहे हैं, दूसरे साइड आप नोट्स कर रहे हैं, या फिर आप दो टाइम दो टास्क मोस्ट ऑफ टाइम करते हैं, तो उसके लिए काफ़ी बढ़िया है। और इसका जो आपको डिस्प्ले है ये भी काफ़ी बढ़िया आपको ब्राइटनेस देता है। ये देखें, तो मेरे हिसाब से ऐसा देखा जाए परफॉर्मेंस पर्सपेक्टिव ये काफ़ी बढ़िया है। और अब मैं आपको इसके अंदर कुछ गेम्स भी ओपन करके दिखाता हूँ, वो सबका फेवरेट है बी जी एम आई। और इसका gaming एक्सपीरियंस भी आप कह सकते हैं कि मीडियम gaming एक्सपीरियंस है, बहुत ही प्रो लेवल का नहीं और ख़राब नहीं। ये मीडियम में आपको काफ़ी बढ़िया gaming एक्सपीरियंस मिलता है ये टैबलेट में। और आपको यूजुअली 695 प्रोसेसर में आप एवरेज gaming कर सकते हैं, बिकॉज स्नैपड्रैगन 695 बहुत पावरफुल प्रोसेसर नहीं है, बट डे टू डे जो टैबलेट का यूसेज होता है वो मोस्ट ऑफ हम गेम गेम के लिए कम यूज़ करते हैं, हम नॉर्मल स्टडी के लिए ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सेटिंग्स दिखा देता हूँ कि इसकी जो सेटिंग्स हैं, यहाँ पर देखिए ये स्मूथ में अल्ट्रा पे चल सकता है, तो ये काफ़ी बढ़िया आपको ओवरऑल एक्सपीरियंस मिलता है। और ओवरऑल gaming एक्सपीरियंस भी मुझे काफ़ी ठीक लगा। तो आप लोग देख सकते हैं इसका जो लोडिंग टाइम है वो भी ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा क्विक नहीं बट स्लो भी नहीं है। ओवरऑल देखा जाए तो टैबलेट के gaming एक्सपीरियंस में भी ये ठीक ठाक है। ये देखिए
And does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
Overall gaming experience भी काफ़ी अच्छा है, आपको लैग्स फील नहीं होता, जो फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह होते हैं वो नहीं होता। तो ओवरऑल मेरे हिसाब से ये अप्रॉक्स आपको फिफ्टी टू सिक्सटी एफ पी एस का gaming काफ़ी बढ़िया आपको दे सकता है ये टैबलेट। ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए हमने दो किल कर दिया काफ़ी इजीली। और ये टैबलेट में gaming का एक अलग एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि आपको काफ़ी बड़ा सारा सब चीज़ दिखाई देता है, तो ये काफ़ी इजी हो जाता है। और ये काफ़ी मज़ा भी आता है जब गेम खेलते टाइम आप एक बड़े स्क्रीन पर देखकर खेलें तो। तो ओवरऑल देखा जाए तो gaming के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बट ये मोस्ट ऑफ जो टैबलेट्स होते हैं हम उसे एजुकेशनल पर्पस या फिर उसे हम मल्टीटास्किंग के लिए या फिर जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए यूज़ करना होता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इसका आपको मैं कैमरा का भी सैंपल दिखा देता हूँ। कैमरा का जो आउटपुट है ये देखिए, ये फ्रंट फेसिंग कैमरा है इसका। और मैं अभी रेयर कैमरा में कुछ ऑब्जेक्ट्स रख के आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसका जो क्वालिटी है वो कैसा है।
तो ये देखिए, आपको डॉक्यूमेंट स्कैन करने के लिए और आ, कोई भी पेजेस स्कैन करना है या फिर कोई चीज़ का फ़ोटो लेना है, उसके अंदर आपको ओवरऑल एक अच्छा आउटपुट मिल जाता है इसके कैमरा से भी। तो इसके लिए मैं ज़्यादा शिकायत नहीं करूँगा बिकॉज़ टैबलेट से हम ज़्यादा फ़ोटोज़ खींचेंगे नहीं या फिर हम टैबलेट से ज़्यादा कोई भी आ, हम वीडियोग्राफी तो करेंगे नहीं, बिकॉज़ हम कैमरा टैबलेट ले रहे हैं वो मोस्ट ऑफ एजुकेशनल पर्पस या फिर मूवीज़ देखने के लिए, उसके लिए तो देखा। So friends, Samsung Galaxy Tab A9+ का जो आपका स्पीकर आउटपुट है मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये देखिए।
Water, cause I'm drowning and you made it. Met you on the corner, first love, it was payday. Candy colored nails, not some candy coated bands. I needed your contact, my eyes bugging out my head, cause you hot as shit. Nah, just she ever can. Not no bottom top notch out here. Love me like I love myself, love it when she smile at me. White teeth with a heart of gold, I'ma put a diamond in it.
सो फ्रेंड्स, आपको ये टैबलेट कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरे हिसाब से ये काफ़ी बढ़िया टैबलेट है बिकॉज आपको 11 टू 12,000 रुपीज़ में ये जो आपको स्पेक्स दे रहा है, जो परफॉर्मेंस है, ये काफ़ी बढ़िया है। आपको सैमसंग का एक अच्छा ब्रांड का आपको टैबलेट मिल रहा है। इसके अंदर जो सैमसंग का इकोसिस्टम है वो भी काफ़ी बढ़िया है और जो यूआई है वो काफ़ी ऑप्टिमाइज है। मल्टी एप्लीकेशन इसके अंदर काफ़ी बढ़िया चलता है। आप side by side multiple applications use करते हैं, उसके अंदर आपको लैग फ्री एक्सपीरियंस मिलता है। ट्रेडर्स जो डे टू डे ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए और इवन स्टूडेंट्स और जिनको मीडिया कंजम्पशन करना है, मूवीज़ देखना है, उनके लिए वे one of the best tablet है। सो, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी टेक्निकल unboxing लेकर आएंगे। So please keep updated and thank you for watching.